Hi, welcome back. Start करते हैं Hydraulics का नेक्स्ट पार्ट। क्वेश्चन 121 है कि एक सर्कुलर होल है जिसका डाया 2.5 सेंटीमीटर है और उसके ऊपर जो हेड है वो 50 मीटर है, तो वेलोसिटी ऑफ वाटर क्या होगा? तो वेलोसिटी ऑफ वाटर जो होता है एच हेड के लिए होता है रूट टू जी एच। तो यहाँ पे एच की वैल्यू गिवन है, तो वी हो जाएगा टू जी इंटू फिफ्टी का रूट। बट यहाँ पे ऑप्शंस हैं वो काफी क्लोज हैं, तो एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस को अवॉइड करने चाहिए जिसमें कैलकुलेटर नहीं अलाउड है, मैनुअली आप इतना एक्यूरेटली नहीं कैलकुलेट कर पाओगे, तो इनको स्किप कर देना चाहिए। यहाँ पे आप अगर कैलकुलेटर से इसको सोल्व करोगे तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा 31.3, तो आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 122, हार्डलिक कोफिशिएंट पूछे हैं कि कौन-कौन से नीचे दिए गए ऑप्शंस में थे हार्डलिक कोफिशिएंट हैं। तो मेनली तो तीन टाइप के हार्डलिक कोफिशिएंट होते हैं, coefficient of velocity, coefficient of contraction and coefficient of discharge. यहाँ पे एक कोफिशिएंट और गिवन है, कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, जिसको हम सी आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ये होता है कि ओरिफिस में हेड का लॉस कितना हुआ जब वाटर ओरिफिस से फ्लो हुआ, तो head loss energy loss divided by actual kinetic energy थी वो कितनी थी। तो इनका रेशियो होता है, ये सी आर होता है, और इसको सीवी की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ये होता है वन अपॉन सीवी का स्क्वायर माइनस वन। तो इस तरह के इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। ये तीनों ही हैं, ये हार्डली कोफिशिएंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 123 में पूछा है कि इन तीनों के बीच में रेशियो होगा वो क्या होगा। सी आर भी इसने लिखा है लेकिन सी आर का रेशियो यहाँ पे नहीं गिवन है। सी आर का जो रिलेशन होता है वो ये होता है। यहाँ पे पूछा है सी डी, सी सी और सी वी में रिलेशन, तो Q is equal to A V होता है। Q के कॉरस्पॉन्डिंग जो कोफिशिएंट होता है वो सी डी होता है, एरिया के कॉरस्पॉन्डिंग होता है वो सी सी होता है, और वेलोसिटी के कॉरस्पॉन्डिंग होता है वो सी वी होता है। तो सी डी इक्वल हो जाएगा सी सी इंटू सी वी के, तो इसका आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 124, नेक्स्ट क्वेश्चन 124 में पूछा है कि अगर सडन एनलार्जमेंट हो रहा है किसी पाइप का, जैसे कि ऐसा पाइप था सडनली इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया वो इस तरीके से इंक्रीज कर दिया गया है, तो इस केस में जो हेड लॉस होगा वो कितना होगा। तो इसका डायरेक्टली फॉर्मूला याद रखना है, ये होता है V one minus V two का स्क्वायर अपॉन टू जी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। ध्यान रखना है, काफी बार स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं और ये वाले फॉर्मूले को करेक्ट कर देते हैं, तो ये सेम नहीं है, V one minus V two का होल स्क्वायर है, ये नहीं होगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 125 कि क्रॉस सेक्शनल एरिया 0.15 मीटर स्क्वायर है, सडनली एनलार्ज करके क्रॉस सेक्शनल एरिया 0.3 मीटर स्क्वायर कर दिया गया, डिस्चार्ज है वो गिवन है 0.3 मीटर क्यूब पर सेकेंड, तो यहाँ पे वी वन हो जाएगा क्यू अपॉन ए वन, तो ये हो जाएगा यहाँ पे पॉइंट थ्री अपॉन पॉइंट वन, तो थ्री मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। और वी टू हो जाएगा Q upon A two, Q यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री है तो ए टू हो जाएगा वो यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री मीटर स्क्वायर है, तो ये आ जाएगा वन मीटर पर सेकेंड। तो इसका हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे, ये तो थ्री माइनस वन का whole square upon two g, तो ये टू का स्क्वायर फोर अपॉन टू जी, तो टू अपॉन जी हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, यहाँ पे ये करेक्ट करना है, टू अपॉन जी होगा। और वैसे भी इसमें सारे ऑप्शंस में जी ऊपर आ रहा है, जो कि हमें पता है कि फॉर्मूले में यहाँ पे भी नीचे आ रहा था, तो जी ऊपर नहीं आएगा, तो ये मिस्टेक है, इसने उल्टे लिख दिए सारे ऑप्शन ही। तो ये टू अपॉन जी होगा यहाँ पे, ये काट के ऑप्शन ए में करेक्ट कर लीजिए अपनी बुक में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 126। 126 में पूछा है कि कोई शॉर्ट सिलेंड्रिकल एक्सटर्नल माउथपीस है तो उसमें वीना कॉन्ट्रैक्टा जो अकर होगा वो कितनी डिस्टेंस पे होगा आउटलेट से। तो एक बार हम वीना कॉन्ट्रैक्टा का कंसेप्ट देख लेते हैं, क्या होता है, क्यों फॉर्म होता है, कहाँ पे बनता है। तो ये डायग्राम है एक माउथपीस का, ये जो है पार्ट इसको माउथपीस बोला जाता है। तो यहाँ पे टैंक में से आउटवर्ड फ्लो हो रहा है माउथपीस में से, तो स्ट्रीमलाइंस हैं वो इस तरीके से आ रही हैं। उसके बाद यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया कम है तो स्ट्रीमलाइंस हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होने लग जाती हैं। यहाँ पे एंटर होने के बाद उनकी डायरेक्शन है वो कन्वर्जिंग है, तो इस तरीके से कन्वर्ज होती हैं और एक पॉइंट पे जाके फिर वो वापस से डाइवर्ज होने लग जाती हैं। तो जिस क्रॉस सेक्शन में ये कन्वर्जेंस से डाइवर्जेंस स्टार्ट होता है उस क्रॉस सेक्शन पे जो एरिया होगा स्ट्रीम लाइंस का वो मिनिमम होगा। तो यहाँ पे ये सेक्शन सी सी डैश को बोला जाता है कॉन्ट्रैक्टेड एरिया होगा यहाँ पे, और इसको बोला जाता है वीना कॉन्ट्रैक्टा। अगर ये ओरिफिस है तो ओरिफिस के केस में ये वीना कॉन्ट्रैक्टा बनता है, ये बाहर बनता है। ओरिफिस में तो सिर्फ इतना ही होता है, जस्ट ओपनिंग होती है। तो वीना कॉन्ट्रैक्टा कुछ यहाँ पे बनेगा, तो इसमें यहाँ पे प्रेशर होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। माउथपीस में वीना कॉन्ट्रैक्टा पे जो प्रेशर होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम भी हो सकता है, और ये जितना कम होगा वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी, क्योंकि बर्नौलीज इक्वेशन से h plus v square upon two g जो है वो कांस्टेंट रहता है। अगर हम h डिक्रीज करेंगे तो ये वाली टर्म इंक्रीज होगी, तो इसलिए माउथपीस का सीडी होता है वो ओरिफिस के सीडी से ज्यादा होता है। तो ये कंसेप्चुअल डिफरेंस होता है कि यहाँ पे एरिया प्रेशर जो है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम भी पॉसिबल है, तो कम होता है वो एक्चुअल में।
तो क्वेश्चन में पूछा है कि यहाँ से कितनी डिस्टेंस पे ये बनता है, तो ये यहाँ से डी बाई फोर अगर डी डाया है इसका, तो यहाँ से डी बाई फोर डिस्टेंस पे ये vena contracta section C C dash form होता है। तो क्वेश्चन में देखेंगे तो आंसर होगा, यहाँ पे आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, one fourth of the diameter of the orifice. Next question 127 में पूछा है कि जो फायर होज है उसका जो नोजल होगा उसकी शेप कैसे होगी, कन्वर्जिंग होगी या डाइवर्जिंग होगी। तो फायर होज की जो शेप होती है वो कन्वर्जिंग होती है, और ऐसा इसलिए होता है कि ये जैसे सेक्शन है वन वन डेज और ये दूसरा सेक्शन है टू टू डेज, इस तरीके से वाटर फ्लो हो रहा है और यहाँ से वाटर एग्जिट कर रहा है नोजल से। तो यहाँ ए टू पे जो एरिया है वो काफी कम है ए वन से, और ए टू पे एरिया कम होने के कारण वेलोसिटी होगी वो ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि Q is equal to A V, तो टोटल डिस्चार्ज तो कांस्टेंट है, और जितना एरिया कम होगा वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी। वेलोसिटी अगर जो वाटर इसको एग्जिट कर रहा है, आउटफ्लो हो रहा है, अगर उसकी वेलोसिटी ज्यादा है तो वो ज्यादा डिस्टेंस तक पहुंच पाएगा, और फायर होज में हम ये चाहते हैं कि ज्यादा डिस्टेंस तक वो वाटर पहुंच पाए, तो इसलिए इसकी वेलोसिटी काफी ज्यादा होती है, तो इसका जो शेप होता है ये कन्वर्जेंट होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है 128। यहाँ पे पूछा है कि कोई शॉर्ट ट्यूब माउथपीस है तो वो फुली रन कब नहीं होगा, जब उसकी हेड की वैल्यू कितनी है। तो जैसा कि क्वेश्चन नंबर 126 में मैंने एक्सप्लेन किया कि माउथपीस में जो वीना कॉन्ट्रैक्टा बनता है वो माउथपीस के अंदर ही बनता है और उसमें प्रेशर है वो एटमॉस्फेयर प्रेशर से कम भी पॉसिबल है। तो एटमॉस्फेयर प्रेशर से कम प्रेशर यहाँ होने से बेनिफिट यह होगा कि बर्नौलीज इक्वेशन के अकॉर्डिंग टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट रहती है, अगर एच की वैल्यू हम डिक्रीज करेंगे तो इसकी वैल्यू इंक्रीज होगी, अगर वी की वैल्यू इंक्रीज होगी तो डिस्चार्ज की वैल्यू इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे एरिया जहां वीना कॉन्ट्रैक्टा फॉर्म हो रहा है वहां पे कम होगा प्रेशर, लेकिन प्रेशर एक्चुअल में हम कितना कम कर सकते हैं, तो थ्योरेटिकली हम इसको एब्सोल्यूट जीरो कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एब्सोल्यूट जीरो अगर प्रेशर होगा तो उस केस में लिक्विड जो है उसका वेपर प्रेशर रीच हो जाएगा और लिक्विड है वो वेपर में कन्वर्ट होने लग जाएगी। वेपर प्रेशर ये है वो एटमॉस्फेयर प्रेशर जिसपे कि लिक्विड है वो विदाउट टेम्परेचर इंक्रीज किए लिक्विड को हम वेपर में में या गैस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें। तो अगर वेपर, वेपराइजेशन स्टार्ट हो जाता है तो प्रॉब्लम होने लग जाती है उससे।
तो हम उस सिचुएशन को अवॉइड करते हैं कि लिक्विड है वो वेपर ना बने। तो उस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए यहाँ पे मिनिमम प्रेशर जो पॉसिबल है वो है कि जो भी लिक्विड फ्लो हो रहा है उसके वेपर प्रेशर से ज्यादा रहे प्रेशर। अब यहाँ की ये कंडीशन फुलफिल हो, इसके लिए एच कितना पॉसिबल है, कितने एच तक ये कंडीशन फुलफिल होगी, तो उसके लिए हम बर्नौलीज इक्वेशन लगाते हैं। इस वाले सेक्शन पे एक पॉइंट इनसाइड द टैंक लेते हैं, दूसरा बिना कॉन्टेक्ट पर कॉन्ट्रैक्टा पे लेते हैं और हम एक कंडीशन लगाते हैं। उस कंडीशन से हमें पता चलता है कि अगर एच है वो 12.2 मीटर से कम रहेगा तो वेपोराइजेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। इस पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वो वेपर प्रेशर से ज्यादा ही रहेगा, तो लिक्विड वेपर में कन्वर्ट नहीं होगा। लेकिन अगर एच 12 मीटर से ज्यादा है, 12.2 मीटर से ज्यादा है, ये 12.2 मीटर कैलकुलेट किया गया वाटर के रेस्पेक्ट में, अगर दूसरा कोई लिक्विड है तो डिफरेंट होगा। वैसे फ्लूइड वाले प्रॉब्लम्स में अगर मेंशन नहीं किया है लिक्विड कौन सा है तो हम वाटर एज्यूम कर लेते हैं। अगर इससे ज्यादा है तो वेपोराइजेशन होगा और वेपोराइजेशन के कारण पूरा का पूरा माउथ पीस है वो फिल नहीं होगा, वाटर से फुली रन नहीं होगा। तो यहाँ पे आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। इसने पूछा है कि कब नहीं होगा ऐसा, तो 12.2 मीटर से ज्यादा अगर हेड है तो नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 129 में पूछा है कि पीजोमीटर जो हम प्रोवाइड करते हैं वो क्या मेजर करने के लिए करते हैं, तो वेलोसिटी हेड हम उससे मेजर नहीं करते हैं, टोटल प्रेशर भी नहीं करते हैं, हम उससे स्टैटिक प्रेशर करते हैं, और नेगेटिव स्टैटिक प्रेशर भी पीजोमीटर से हम मेजर नहीं कर सकते हैं। तो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 130, इसमें पूछा है कि कोई इंक्लाइंड पोजीशन में वेंचुरीमीटर है तो उसकी रीडिंग होगी, उस पर क्या इफेक्ट आएगा। तो इसके लिए हम देखते हैं कि कैसे इक्वेशन आती है वेंचुरीमीटर की। तो वेंचुरीमीटर में क्यू निकाल की इक्वेशन निकालने के लिए हम ये बर्नौलीज इक्वेशन लगाते हैं। हॉरिजॉन्टल पाइप है तो Z one Z two same होगा। उसके बाद वी वन वाली वी वाली जो टर्म हम उनको एक साइड लिख देते हैं और पी वाली जो है उनको दूसरी साइड लिख देते हैं और इसको हम एच के इक्वल पुट कर देते हैं, क्योंकि ये हेड डिफरेंस है, जो दोनों सेक्शन है वन वन और टू टू के बीच में जो डिफरेंशियल मैनोमीटर लगा हुआ है ये एच है वो उसकी रीडिंग देगा। और इससे फिर वी वन की जगह ये फॉर्मूला लगाते हैं, तो वी वन को क्यू और ए वन की फॉर्म में लिख देते हैं, वी टू को क्यू अपॉन ए टू की फॉर्म में लिख के इस तरीके से इक्वेशन आ जाती है हमारे पास, जो कि होती है root two G H A one A two upon one minus A sorry A one minus. इस तरीके से ये इक्वेशन आती है हमारे पास क्यू की। अगर इंक्लाइन पीजोमीटर है तो यहाँ पे एक जेड की टर्म और आ जाएगी, तो उस केस में भी फॉर्मूला सेम ही रहेगा, बस यहाँ पे एच जो होगा ये P two upon W plus Z two minus P one upon W plus Z one हो जाएगा। तो इससे एच जो है वो चेंज इस फॉर्म में आ जाएगा। हम यहाँ पे जेड वाली टर्म भी इंक्लूड कर रहे हैं, बाकी जो क्यू का फॉर्मूला है जो हॉरिजॉन्टल के लिए था वो भी यही रहे, यहाँ पे भी वही रहेगा। और एच का ये जो फॉर्मूला होता है, एक्स है जो डिफरेंशियल मैनोमीटर की रीडिंग है, तो इस फॉर्मूले से हम एस निकालते हैं। ये फॉर्मूला भी इंक्लाइंड के केस में भी सेम रहता है। ये आप डिराइव करना चाहो तो एक वेंचुरीमीटर के लिए इक्वेशन डिराइव कर सकते हो, जैसे कि लिक्विड कॉलम के लिए हम करते हैं, जैसे इस टाइप का कोई कॉलम है उसमें यहाँ के एक लिक्विड भरा हुआ है, यहाँ पे दूसरा लिक्विड भरा हुआ है, तो जो हम इक्वेशन करते थे कि यहाँ का प्रेशर निकाल लिया, फिर नीचे का प्रेशर निकालने के लिए माइनस कर देंगे, फिर यहाँ से अगर ऊपर जाना है यहाँ से यहाँ के लिए प्रेशर ऐड कर देंगे, फिर यहाँ से ऊपर जाना है तो माइनस भी कर देंगे। उस तरीके से अगर निकालेंगे तो इंक्लाइंड वाले के लिए इक्वेशन है वो सेम रहेगी, तो इसलिए जो रीडिंग आएगी वो सेम ही आएगी। तो आंसर होगा वो सी होगा। अगर इंक्लाइंड वेंचुरीमीटर है, हॉरिजॉन्टल वेंचुरीमीटर है, फॉर्मूला भी सेम रहेगा और रीडिंग है वो भी सेम रहेगी। जो जेड जो आ रहा था, जेड का इफेक्ट इस एस में काउंट हो जाएगा, तो यहाँ पे आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 831। यहाँ पे एच है वो डिफरेंस है हेड में और फिर इसमें और डिस्चार्ज है वो निक, हमें निकालना है। तो क्यू होता है एरिया इंटू वेलोसिटी, ये थ्योरेटिकल डिस्चार्ज, इसको सीडी से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एक्चुअल डिस्चार्ज आ जाता है। तो ये फॉर्मूला होता है क्यू के लिए, ये थ्योरेटिकल डिस्चार्ज है, इसको सीडी से मल्टीप्लाई कर दे देंगे तो एक्चुअल डिस्चार्ज आ जाएगा। अब यहाँ पे इसने बोला है कि कोई रेक्टेंगुलर है जो ओपनिंग है और फिर विड्थ भी है और डेप्थ डी है, तो सी डी इंटू एरिया की जगह आ जाएगा बी इंटू डी। अगर एच हाइट है वाटर की ओपनिंग के ऊपर तो वेलोसिटी ये होती है हमेशा। तो इस तरीके से यहाँ पे आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 132। 132 में पूछा है कि कोई हेमिस्फेरिकल विसल है और उसमें कोई बॉटम पे जैसे इस तरीके की विसल है, यहाँ पे कोई ओपनिंग है, तो उसमें इसको एम्प्टी होने में कितना टाइम लगेगा। तो इसका फॉर्मूला डायरेक्टली याद रखना है, डेरिवेशन में हम नहीं जाते हैं क्योंकि एग्जाम में नहीं कर पाओगे। ये फॉर्मूला आता है इसका, बट इसमें यहाँ पे करेक्शन है, यहाँ पे R raise to power five by two होता है, तो इस तरीके से ऑप्शन डी हो जाएगा। ये करेक्शन कर लेना अपनी बुक में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 133। यहाँ पे बोला है कि दो सिलेंडर हैं जिनमें हेड डिफरेंस है वो एच है, तो उनमें जैसे इस तरीके से इसमें वाटर ज्यादा है, यहाँ पे ओपनिंग है, सेकंड वाले में वाटर है वो कम है, तो इधर वाटर फ्लो होगा, कुछ टाइम बाद ये वाटर फ्लो होना रुक जाएगा क्योंकि दोनों में लेवल सेम पहुंच जाएगा, तो वो उसमें कितना टाइम लगेगा कि ये वाटर फ्लो होना ये बंद हो जाए। तो इसके लिए भी एक फॉर्मूला होता है, जो कि डायरेक्टली याद रखना है। जनरलाइज्ड फॉर्मूला मैं बता रही हूँ, यहाँ पे स्पेशल केस है कि दोनों है, इनका एरिया है वो सेम है दोनों टैंक्स का, तो वो होता है टू ए वन एच टू का रूट माइनस एच वन का root divided by C D A one plus A one upon A two multiply by root G. यहाँ पे स्पेशल केस है कि दोनों ए सेम हो गए, तो फिर इसको सॉल्व करेंगे तो ये ए एच टू का रूट माइनस एच वन का root upon C D A, ये आ जाएगा टू, तो टू ऊपर वाले से कैंसिल हो जाएगा into root G two G. लेकिन यहाँ पे भी एक मिस्टेक है एक्चुअली, यहाँ पे इसने बोला कि H two minus H one की वैल्यू है वो एच है। ऑप्शन इसने जो दिए हैं उस हिसाब से इसने इस तरीके से दिया है कि इसका जो रूट है वो यहाँ पे लिख दिया, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि इन दोनों का हम रूट निकाल के माइनस करें या दोनों का माइनस करके फिर रूट निकाल लें, ये दोनों सेम नहीं है। तो ऑप्शन वाला जो है वो एक स्पेशल केस में सही हो सकता है कि एच वन जीरो हो जाए, उस केस में फिर ये दोनों वैल्यू सेम हो जाएंगी, अदरवाइज नहीं होगा। हम इसको ये जो H two minus H one आ रहा है root H two minus root H one, इसको हम H two minus H one का रूट नहीं लिख सकते जब तक एच वन जीरो ना हो जाए। तो यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से देखो तो ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर, बट यहाँ पे इसने डिफरेंस एच बोला है उतने में नहीं होगा, यहाँ पे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि इसमें एच है हेड और इसमें हेड है वो जीरो है, तो इसका आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 134। 134 थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इसने लैंग्वेज भी काफी कंफ्यूजिंग लिखी है। यहाँ पे इसने बोला है कन्वर्जेंट माउथपीस है, फिर यहाँ पे बोल रहा है कि कन्वर्जेंस है उसका डाया इतना है, और यहाँ पे बोल रहा है कि डाइवर्जेंस है उसका डाया निकालना है। तो कन्वर्जेंट माउथपीस एक बार हम दिखाती हूँ आपको कैसा होता है। इसमें जो फर्स्ट वाला जो है ये है कन्वर्जेंट माउथपीस, तो इसमें कोई कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस दोनों नहीं हो रहे हैं, यहाँ पे कन्वर्ज हो रहा है, ये डाइवर्जेंस है, ये वाला है इसको बोला जाता है कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट माउथपीस, जिसमें पहले इस तरीके से हम एरिया रिड्यूस कर रहे हैं, यहाँ पे वीना कॉन्ट्रैक्टर फॉर्म हो रहा है, उसके बाद एरिया इस तरीके से इंक्रीज हो रहा है। तो उसने कन्वर्जिंग दिया है क्वेश्चन में, जबकि कन्वर्जिंग ये वाला होगा लेकिन यहाँ पे कोई डाइवर्जेंस नहीं होगा। तो मुझे जो उस क्वेश्चन से समझ आया उसके अकॉर्डिंग कि वो एक्चुअली प्रॉब्लम है कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग की। कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग में हम सोल्व कर सकते हैं कि अगर एक एरिया इतना है तो दूसरा एरिया कितना होगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये वाली प्रॉब्लम उसने दी है, तो इसके लिए हम निकालेंगे ए और एसी का रेशियो। एसी है वो वीना कॉन्ट्रैक्टा जहाँ पे फॉर्म हो रहा है वो वाला एरिया है, ए है वो ये वाला एरिया है। एक हम इधर सेक्शन लेंगे, हम तीनों पे बर्नौलीज इक्वेशन अप्लाई करेंगे और हम उससे ए और एसी का रेशियो निकालेंगे। बेसिकली इसमें ए और एसी का एज हम रेशियो निकाल नहीं सकते इन दोनों में, इसका बुक में भी कुछ नहीं दिया हुआ है, इसके लिए गिवन है कुछ कंडीशंस हैं जी, जो इक्वेशंस उनसे हम बना के उससे हम ए और एसी का रेशियो निकाल सकते हैं। तो उसके लिए, इसके लिए एक सेक्शन मैंने यहाँ पे बी बी लिया, इसका एरिया अगर ए है, वेलोसिटी मैंने माना कि यहाँ पे वी है, तो यहाँ पे टोटल हेड हो जाएगा इतना, एच ए वो है, एच ए है वो एटमॉस्फेयर प्रेशर के कॉरस्पॉन्डिंग हेड है, और ये सेक्शन मैंने जस्ट इसके बाहर लिया माउथ पीस के, तो यहाँ पे प्रेशर होगा वो एटमॉस्फेयर प्रेशर होगा। ये इक्वल होगा सेक्शन सी सी डैश पे जो एनर्जी है, मान लिया कि यहाँ पे वेलोसिटी v है और हेड एच सी है, तो ये इक्वेशन बनेगी। ये इक्वल होगा यहाँ पे अगर मैं कोई सेक्शन लूं तो उसके लिए जो होगा, जैसे कि यहाँ पे ऐसे कोई स्ट्रीमलाइन जा रही है तो उस पर कोई पॉइंट लूं मैं, तो उस पॉइंट के लिए जो होगा वो हो जाएगा एच प्लस एच ए। यहाँ पे अगर कोई पॉइंट है तो उसके लिए हेड एच ए एच है और यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर प्रेशर लग रहा है वो भी होगा, तो ये इक्वेशन बन जाएगी। अब मुझे निकालना है ए और ए सी में रिलेशन, क्यू होगा वो सेम होगा, तो मैं अगर वी और वीसी निकालूं तो ए और एसी में भी रिलेशन निकाल सकती हूँ। तो इन दोनों इक्वेशन को यूज करते हुए मुझे वीसी निकालना है। इससे वीसी क्या आ जाएगा, VC square upon two G is equal to H C H A plus H minus H C. इस वाली इक्वेशन और इस वाले इक्वेशन को यूज करते हुए मैं वी निकाल सकती हूँ, जो हो जाएगा V square upon two G. तो इस इक्वेशन को हम आगे सोल्व करेंगे। ये इक्वेशन हमारे पास आ गई कि V square upon two G will be equal to, इससे निकालेंगे तो इससे इन दोनों को, इसको और इसको इक्वल करेंगे तो एच ए वाली टर्म तो कैंसिल हो जाएगी और ये इक्वल आ जाएगा एच के। अब यहाँ से वेलोसिटी का रेशियो निकाल सकते हैं, वीसी अपॉन वी का रेशियो हो जाएगा root two G H A plus H minus H C का रूट डिवाइडेड बाई एच का रूट, और रूट टू जी भी यहाँ पे आएगा जो कैंसिल हो जाएगा। मुझे रेशियो चाहिए ए सी और ए का, जो कि हो जाएगा इसका इन्वर्स, क्योंकि Q is equal to A V होता है तो ए और वी प्रोपोर्शनल होंगे, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होंगे, क्यू कांस्टेंट है तो। तो ए सी अपॉन ए हो जाएगा वी अपॉन वी सी, या हम ए अपॉन ए सी निकाल देते हैं। अगर ए अपॉन ए सी निकालना है हमें तो ये वाली इक्वेशन रह जाएगी जिसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा H A plus H minus H C upon H का रूट पूरे का। इसको हम सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं one upon H A minus H C और अपॉन एच का रूट। अब ये एच ए जो H A minus H C है, ये बेसिकली वीना कॉन्ट्रैक्टा, एच सी वीना कॉन्ट्रैक्टा का प्रेशर है, एच ए एटमॉस्फेयर प्रेशर है। तो ये मेजर कर रहा है कि वीना कॉन्ट्रैक्टा प्रेशर है वो एटमॉस्फेयर प्रेशर से कितना कम है, और वो एटमॉस्फेयर प्रेशर से कम है इसलिए हम उसको वैक्यूम प्रेशर या सक्शन प्रेशर भी बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन में जो नाइन मीटर गिवन है वो ये है H A minus H C. तो इसकी वैल्यू अगर हमें पता है तो अब हम इजीली ये वाला फॉर्मूला लगा के बाकी वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हैं। A upon A C one plus H A minus H C. अब हम क्वेश्चन में जो डेटा गिवन है उसमें डायरेक्टली ये फॉर्मूला लगा देंगे। ये फॉर्मूला तो सिंपल है, आप चाहो तो याद रख लो या डिराइव करो तो भी उतना लेंदी नहीं है। यहाँ पे फिर से लैंग्वेज में कंफ्यूजन है, इसने बोला है कि डायमीटर ऑफ डाइवर्जेंस निकालो। तो डायमीटर ऑफ डाइवर्जेंस कुछ नहीं होता, एंगल ऑफ कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस होता है। अब या फिर मिनिमम एरिया की बात कर सकते हैं, मैक्सिमम डाइवर्जेंस जहाँ पे है उस वाले क्रॉस सेक्शन की बात कर सकते हैं, उसका डायमीटर की बात कर सकते हैं, लेकिन ये इंफॉर्मेशन थोड़ी सी क्लियर नहीं है। तो फॉर एग्जाम्पल हम इसको मान रहे हैं फोर सेंटीमीटर को कन्वर्जेंस वो पॉइंट मान रहे हैं जहाँ पे मिनिमम एरिया है, जहाँ पे वीना कॉन्ट्रैक्टा फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पे मिनिमम एरिया है, इसके बाद इस तरीके से एरिया इंक्रीज हो रहा है और इसको सेक्शन ऑफ डाइवर्जेंस मान रहे हैं, तो ये ए हो जाएगा, ये ए सी हो जाएगा। यहाँ पे अगर रखेंगे तो पाई बाई फोर ए के लिए हमें निकालना है डी ए का square pi by four, D C है उसको फोर सेंटीमीटर मान रहे हो तो फोर का square one plus H A की जगह आ जाएगा nine, H A minus H C की जगह एच की जगह आ जाएगा थ्री। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये फोर का रूट आ जाएगा टू और यहाँ से डी ए की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फोर रूट टू। तो अगर वीना कॉन्ट्रैक्टर पे डायमीटर फोर सेंटीमीटर है तो यहाँ पे जो डायमीटर होगा वो फोर रूट टू होगा। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस अगर हैं कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग माउथ पीस के तो उनको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। ये आप डायरेक्टली याद रख सकते हो। H A minus H C है, ये एटमॉस्फेयर प्रेशर माइनस वीना कॉन्ट्रैक्टर का प्रेशर है जिसको कि वैक्यूम प्रेशर भी बोला जाता है। तो ऑप्शन में यहाँ पे नहीं गिवन है वैल्यू, बट इसका आंसर होगा फोर रूट टू होगा।
तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 135 पे। क्वेश्चन 135 में बोला है कि किसी ओरिफिस को हम लार्ज ओरिफिस कब कंसीडर करेंगे। तो लार्ज ओरिफिस और स्मॉल ओरिफिस का डिफरेंस ये होता है, जैसे कि यहाँ पे एक छोटी सी ओपनिंग है और इसके ऊपर हेड है वो एच है, तो मैं यहाँ पे ये फॉर्मूला लगा के root two G H into area करके डिस्चार्ज निकाल सकती हूँ। क्योंकि ये ओपनिंग तो बहुत छोटी है और उसके कंपेरेटिवली एच बहुत ज्यादा है, इसके कारण यहाँ, यहाँ वाला जो पॉइंट है उसके लिए जो एच होगा और यहाँ वाला जो पॉइंट है उसके लिए जो एच होगा उसमें बहुत माइनर सा डिफरेंस होगा जिसको हम इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन जैसे इस टाइप का कोई ओरिफिस है जिसकी जो डेप्थ है वो इतनी ज्यादा है, तो अब यहाँ पे अगर टॉप पे कोई पॉइंट है तो उसके लिए एच की वैल्यू इतनी है, वहीं बॉटम पे कोई पॉइंट है तो उसके लिए एच की वैल्यू काफी ज्यादा हो जाएगी। इस टाइप से अगर ओरिफिस को हम बोलते हैं लार्ज ओरिफिस, क्योंकि यहाँ पे हम पूरे थ्रू आउट द ओरिफिस में जो ओपनिंग है उसके लिए एच सेम नहीं मान सकते क्योंकि ये वाली डायमेंशन है वो काफी ज्यादा है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमें छोटी सी एक स्ट्रिप लेनी होती है यहाँ पे, इसके लिए हम क्यू निकालते हैं और फिर उसका इंटीग्रेट करके पूरे सेक्शन के लिए क्यू निकालते हैं। तो अगर एच है वो डी से ज्यादा है, डी यहाँ पे वर्टिकल वाली ओपनिंग है ओरिफिस की, उससे अगर ज्यादा है तो उस केस में हम इसको स्मॉल ओरिफिस कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन एच अगर डी से कम है तो उस केस में हमें लार्ज ओरिफिस कंसिडर करना होगा। तो यहाँ पे भी मिस्टेक है इस क्वेश्चन में भी, ऑप्शन डी गिवन है तो ऑप्शन डी में आप कर लीजिए कि वाटर हेड है वो अगर ज्यादा है डी से, यहाँ पे लिख दीजिए डायमीटर ऑफ द ओरिफिस, उसके इक्वल है या उससे ज्यादा है तो हम उसको एच है वो डी से ज्यादा है तो स्मॉल ओरिफिस, कम है तो लार्ज ओरिफिस। तो हम बोल देंगे कि डायमीटर से लेस अगर है एच तो हम उसको लार्ज ओरिफिस कंसिडर करेंगे। तो इसका आंसर ऑप्शन डी होगा ये करेक्ट करने के बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन 136 कि एक थ्रूली सबमर्ज्ड ओरिफिस है तो उसके लिए जो क्यू होगा वो किस वेलोसिटी होगी वो किसके प्रोपोर्शनल होगी या डिस्चार्ज होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा। तो ये दो टैंक है। अब फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पे कोई ओपनिंग है जिससे ये कनेक्टेड है, अब इन केस अगर इन दोनों का जो वाटर लेवल सेम हुआ तो क्या इस ओपनिंग से कोई फ्लो होगा? कहीं भी फ्लो नहीं होगा क्योंकि इक्वल है। अगर हमने इसका वाटर लेवल राइज कर दिया तो इधर से यहाँ फ्लो होगा, अगर इसका वाटर लेवल राइज कर दिया तो इस टैंक से इसमें फ्लो होगा।
और फॉर एग्जाम्पल इसका वाटर लेवल है वो इतना है और इधर वाले का वाटर लेवल काफी कम है, इसमें इतना ही वाटर है, तो इस केस में फ्लो होगा वो काफी तेज होगा। अगर दोनों में डिफरेंस काफी कम है, इतना सा ही डिफरेंस है, तो धीरे धीरे फ्लो होगा। तो कहने का मतलब ये है कि ये प्रपोज रूट टू जी एच जो था, जो वेलोसिटी की इक्वेशन थी, अगर इस तरीके से सबमर्ज्ड ओरिफिस है तो एच होता है वो दोनों का डिफरेंस हो जाता है। जैसे कि इसका वाटर लेवल ये है एच वन और इसका वाटर लेवल मान लिया कि यहाँ तक है, ये एच टू है, ये एच वन है, तो इस केस में इन दोनों का जो डिफरेंस है वो एच की जगह आएगा। जहां पे हम एस लिखते थे वहां पे हम इन दोनों का डिफरेंस लिखेंगे, तो ये हो जाएगा इंटू जो भी इस ओरिफिस का एरिया है वो हो जाएगा। इसने यहाँ पे डिस्चार्ज की बात करी है तो ये क्यू हो गया, तो ये किसके प्रोपोर्शनल हुआ, square root of the difference in elevation of water face, water surfaces. तो इसका हो जाएगा आंसर ऑप्शन बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 137। नेक्स्ट क्वेश्चन 137 है कि एंड कॉन्ट्रैक्शन वाला वियर कौन सा होता है। तो यहाँ पे हमने दो वियर के एग्जाम्पल लिए हैं। ये टॉप प्लान, ये प्लान है कि हम टॉप से देख रहे हैं, ये चैनल है, इसमें इस तरीके से वाटर फ्लो हो रहा था। यहाँ पे हमने वियर बना दिया जिसकी विड्थ है वो चैनल की विड्थ के इक्वल ही है, तो इस तरीके से विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, हॉरिजॉन्टली कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, वर्टिकली डिस्टर्बेंस होगा, वाटर लेवल राइज होगा, बट डायरेक्टली वाटर इस तरीके से फ्लो हो जाएगा। लेकिन ये एक दूसरा वियर बनाया है जिसमें कि वियर की साइज है वो इतनी ही है, चैनल का जो क्रॉस सेक्शन था उतना वियर नहीं की जो विड्थ है वो चैनल की विड्थ के इक्वल नहीं है। तो इस केस में जो फ्लो हो रहा है, इधर से जो वाटर आ रहा है यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होने लग जाएगा क्योंकि आगे एरिया इसको कम मिल रहा है, तो इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट होके फिर फ्लो होगा। तो इसके कारण इन दोनों एंड्स के कारण इसका जो क्यू है वो कुछ कम हो जाएगा। एक्चुअल में इसका जो इसकी कोर्स विड्थ के कॉरस्पॉन्डिंग जो क्यू आना था वो कम हो जाएगा क्योंकि दोनों एंड्स के कारण यहाँ पे डिस्चार्ज है वो डिक्रीज हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। जैसे कि ओरिफिस में हमने देखा था वैसा सा ही कुछ कॉन्ट्रैक्शन इसमें भी होगा और पूरा एरिया कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। तो एंड कॉन्ट्रैक्शन की प्रॉब्लम जो सिचुएशन बनती है उस वियर में बनती है जिसकी विड्थ है वो चैनल सेक्शन की विड्थ से कम हो। यहाँ पे एंड कॉन्ट्रैक्शन होगा, यहाँ पे कोई एंड्स पे इफेक्ट ही नहीं आ रहा तो कुछ नहीं होगा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 138। यहाँ पे बोला है कि अपर सरफेस जो वियर की हो गई उसको क्या बोला जाता है। तो हम एक बार डायग्राम देखते हैं।
ये एक वियर सेक्शन है, अगर हम इसको साइड व्यू देखें तो ऐसा है, ये वॉल है वियर वाली, तो इसको टॉप है जो वियर का उसको क्रेस्ट या सिल बोला जाता है। ये जो सरफेस है, जो वाटर की जो सरफेस है, तो फिल्म है जो इसके ऊपर से जा रही है, उसको नेपे या वेन भी बोला जाता है। और ये इसका फ्रंट व्यू है, अगर इधर से हम देखेंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये क्रेस्ट हो गया और ये ऊपर से जो जा रहे हैं नेपे हो गया। क्वेश्चन में इसने पूछा है वीर के टॉप के लिए, तो वीर का टॉप हो जाएगा क्रेस्ट या सिल। तो इस यहाँ पे अपर सरफेस जो हो जाएगी ऑफ द वियर, तो वो हो जाएगा सिल। अगर वाटर जो फ्लो रहा उसकी अपर सरफेस का पूछा जाता, उसकी थिन सरफेस का पूछा जाता, तो उसको नेपे या वेन, वेन बोलते। तो इसको सिल भी बोल सकते हैं और क्रेस्ट भी बोल सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 139, काफी सिंपल सा है, क्यूब पूछा है रेक्टेंगुलर नोच के लिए, तो ये होता है two by three into C D root two G H into area. आप ये फॉर्मूले से याद रख सकते हो इसको डायरेक्टली, ये कांस्टेंट है एक, ये क्रॉस सेक्शन पे डिपेंड करेगा कि वो रेक्टेंगुलर है कि ट्रायंगुलर है। रेक्टेंगुलर के लिए टू बाई थ्री होगा, फिर सी डी से मल्टीप्लाई कर देना है, root two G H velocity होगी, फिर हमें एरिया से मल्टीप्लाई कर देना, एरिया की जगह आ जाएगा बी इंटू डी, क्योंकि रेक्टेंगुलर नोच है तो उसका एरिया बी इंटू डी होगा। तो यहाँ पे ये सारे ही ऑप्शन सही हो जाएंगे, एक ही वैल्यू इसने डिफरेंट फॉर्म में रखा है इस एक ही फॉर्मूले को, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन वन फोर्टी, वन फोर्टी जो है ऊपर जो फॉर्मूला गिवन है इसी से होगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि इसने सी डी नहीं दिया है। वैसे इन जनरल अगर सी डी नहीं दिया हो तो रेक्टेंगुलर नोच के लिए 0.6 ले लिया जाता है, या फिर ज्यादा एक्यूरेट चाहिए तो 0.623 ले लिया जाता है। और अगर नहीं क्वेश्चन में कोई गिवन है तो वो सी डी लेते हैं हम। अब यहाँ पे इसने क्वेश्चन में भी नहीं दिया है और इसका आंसर आ रहा है ऑप्शन बी, जो कि आएगा अगर ये इसकी वैल्यू 0.68 होती। तो इस टाइप के क्वेश्चन में या तो इनको मेंशन करना पड़ेगा कि सी डी की वैल्यू इतनी है, और यहाँ पे भी ये ऑप्शंस काफी क्लोज हैं और फिर root H raise to power three by two आएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस में यहाँ पे फिर भी थोड़ा सा 100 सेंटीमीटर है वो 1 मीटर हो रहा है, इसके कारण थोड़ा सा सोल्व करना इजी हो रहा है क्योंकि एच वाली पावर जो है वो सोल्व करने में प्रॉब्लम नहीं कर रही। बट यहाँ पे सी डी मेंशन करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में, तभी ये हो पाएगा। सी डी अगर इतना है तो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। तो आज के लेक्चर वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। All the best.